हेलो गाइज, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। सो गाइज, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखना और इसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया guys, please subscribe my channel for latest share market video. और मेरे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहाँ पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, हम इस वीडियो में बात करेंगे S I S limited, जो कि सिक्योरिटी गार्ड और एंड पेट्रोल सर्विसेज कंपनी है और एट प्रेजेंट जो सिचुएशन है वो काफ़ी बेटर सिचुएशन है। इवन इस प्राइस में ट्राई कर सकते हैं क्योंकि ये प्राइस अभी लेने लायक प्राइस है। और इसके अगर आज के हाई की बात करें तो चार सौ पाँच रुपये अस्सी पैसे इसका आज का हाई है। लो की बात करें तो तीन सौ निन्यानवे रुपये पाँच पैसे आज का लो है। बावन वीक हाई की बात करें तो चार सौ सतहत्तर रुपये चालीस पैसे इसका बावन वीक हाई है। लो की बात करें तो तीन सौ बाईस रुपये दस पैसे इसका बावन वीक लो है। मैक्सिमम की बात कर लेते हैं गाइस, तो मैक्सिमम की बात करें तो ऑफकोर्स किसी टाइम पर काफ़ी ऊपर के अमाउंट का शेयर हुआ करता था, पौने सात सौ रुपये के आसपास का दो हज़ार अठारह में, मई दो हज़ार अठारह में, और एट प्रेजेंट आपको चार सौ रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मार्केट में मिल रहा है। सो गाइस, ऑलमोस्ट आपको आधे आधे में तो नहीं बोल सकते, आधे से कम मीन्स की थोड़ा सा ऊपर आपको मिल रहा है। और अगर इसकी एक काफ़ी बड़ी न्यूज़ आई थी, मैंने काफ़ी सारी वीडियो इसकी आप तक पहुंचाई है। एक न्यूज़ आई थी कि बायबैक कर रहा है और उसी से ही रिलेटेड कुछ हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि ये आज इवन आफ्टर एक जो मैंने न्यूज़ बताई थी कि सेवेंथ ऑफ अप्रैल को जिसकी जो एक्स डेट है, इवन आफ्टर ये इंक्रीज क्यों नहीं हुआ, तो वो चीज़ें भी डिस्कस करेंगे। अपार्ट फ्रॉम that इसके एनालिसिस को चेक करें तो चीज़ें काफ़ी बेटर नजर आ रही है। इवन अगर देखें तो bullish reversal, growth in quarterly net profit with increasing profit margin year on year, annual net profits improving for last two years, company with zero promoter pledge, company with decreasing promoter pledge. And weakness की बात करें, companies with growing cost year on year for long term projects, inefficient use of assets to generate profits, R O I declining in the last two years, poor cash generating uh, generated from uh, core business, declining cash flow, uh, cash flow from operations for last uh, two years, declining net cash flow and cash from operating activities for last uh, two years, decline in net profit with falling profit margin quarter on quarter, promoter decreasing their shareholding and uh, uh, declining uh, net cash flow, com company is not able to generate net cash. And opportunities की बात करें तो ब्रोकर है इसका टारगेट जो ऊपर का सेट कर रहे हैं इवन लास्ट थ्री मंथ से, प्लस रिकमेंड भी कर रहे हैं उसकी, जो कि ब्रोकर काफ़ी इवन S I S को काफ़ी रिकमेंड कर रहे हैं बाय करने के लिए। इनसाइडर पोर्ट स्टॉक है। और अपार्ट फ्रॉम that अगर इसके थ्रेट की बात करें तो companies with negative growth and promoters decreasing share holding quarter on quarter, insider sold stock. So ये इसके थ्रेट है। अपार्ट फ्रॉम that अगर आज की बात करें, काफ़ी मोटी बाइंग यहाँ पर, सॉरी सेलिंग यहाँ पर आपको देखने को मिली है। तो न्यूज़ क्या है, वो न्यूज़ जो एनालिसिस क्या है वो चेक करेंगे। तो गाइस सब्सक्राइब करना मत भूलें, अदरवाइज एक अपडेटेड न्यूज़ मिस कर जाएंगे। एंड इसके सेंटीमेंट की बात करें तो सेंटीमेंट काफ़ी इवन जो सेंटीमेंट है वो काफ़ी हद तक अभी सेल करने का सजेस्ट कर रहे हैं इवन। तो गाइज ऑफ कोर्स जो कि चीज़ें जो कि उल्टी होनी चाहिए थी, इसमें बाइंग क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा होनी चाहिए थी और वो क्यों नहीं हुई वो आ, वो भी हम डिस्कस करेंगे। एंड इसके रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू काफ़ी इंक्रीज हो रहा है, बट इस प्राइस में लेने में कोई नुकसान नहीं लग रहा है अभी। आ, तो इसके प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट में भी ज़्यादा जो कि डाउनफॉल नहीं देखने को मिल रहा है। ईयर ऑन ईयर बात करें तो काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर अर्न किया है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर में भी काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पर जो कि चीज़ें नज़र आ रही है। I know कि थोड़ा सा डिक्लाइन यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखने को मिला है। ईयर ईयर ऑन ईयर बात करें तो काफ़ी मोटा जो कि डाउनफॉल यहाँ पर देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रोमोटर होल्डिंग है वो साढ़े तिहत्तर परसेंट के आसपास इसमें प्रोमोटर होल्डिंग है। फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें साढ़े बारह परसेंट इसमें फॉरेन इन्वेस्टर की होल्डिंग है। डोमेस्टिक की बात करें पौने सात परसेंट है। एंड बात करें पब्लिक होल्डिंग की मोर देन साढ़े सात परसेंट इसमें पब्लिक होल्डिंग है। सो गाइस इसके अलावा म्यूचुअल फंड ने थोड़ा सा यहाँ पर जो कि अपसाइड आपको जो दिसंबर क्वार्टर में जो कि शेयर होल्डिंग इंक्रीज की है। फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें थोड़ा सा यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। सो गाइस एक न्यूज आई थी और मैंने काफ़ी सारी न्यूज़ आप तक पहुँचाई है। इसकी फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख लेते हैं कि एक जो ये बायबैक के लिए अनाउंस किया था, जो ऑफ कोर्स जो कि न्यूज़ हर जगह फ्लैश थी। S I S shares rises over nine percent as firm to buy buy back share of shares worth rupees ten hundred crore, जो कि एक सौ करोड़ रुपए के शेयर बायबैक कर रहा है। सो गाइस ये न्यूज़ है, ये हर जगह फ्लैश थी, इवन काफ़ी फेमस न्यूज़ थी। और ऑफ कोर्स जो कि जो अभी एस I S के ऑलरेडी शेयर होल्डर हैं उनके लिए जो बेनिफिशियल भी थी। बट इवन आफ्टर जो ये चीज़ें हैं, ये न्यूज़ है, इसके अलावा ये इसको देखते हुए शेयर का प्राइस काफ़ी ऊपर जाना चाहिए था, बट वो वहीं पर ही स्टेबल रहा। इवन आफ्टर आज मार्केट की बात करें तो मार्केट भी काफ़ी ऊपर था। अगर बात करें मार्केट सेंसेक्स की तो मोर देन फाइव हंड्रेड आज प्लस था सेंसेक्स। और आज जो कि एस I S की जो कि एक्स डेट भी थी, even after S I S बिल्कुल स्टेबल रहा, माइनस में रहा था। तो गाइज वो चीज़ें मीन्स कि ऐसा क्या था इसमें कि इवन आफ्टर जो कि आज जो लास्ट डेट थी, एक्स डेट थी, जो कि रिकॉर्ड डेट है वो नाइन्थ ऑफ अप्रैल है। It means कि अगर आप आज शेयर लेते तो वो आपके अकाउंट में, आपके पोर्टफोलियो में वो नाइन्थ ऑफ अप्रैल को रिफ्लेक्ट होते। It means कि रिकॉर्ड डेट आपकी नाइन्थ ऑफ अप्रैल है तो नाइन्थ ऑफ अप्रैल को अपने पोर्टफोलियो में लाने के लिए आपको आज बाय करने थे, फॉर श्योर बाय करने थे, तभी आपके पोर्टफोलियो में वो नाइन्थ ऑफ अप्रैल को रिफ्लेक्ट होंगे और तभी आप बायबैक के लिए एलिजिबल होंगे। सो गाइस इसके जो कि ऑफ कोर्स जो कि इस चीज़ को देखते हुए जो कि काफ़ी मोटी बाइंग होनी चाहिए थी, बट नहीं हुई, क्योंकि इसमें जो अभी एट प्रेजेंट जो इसमें जो बायबैक कर रहा है वो काफ़ी कम परसेंटेज में बायबैक कर रहा है। जस्ट because of that ये ऊपर नहीं गया। तो गाइज ये ऊपर क्यों नहीं गया, कितना बायबैक कर रहा है? The board approved a price of rupees five fifty a share to buy buy back eighteen point eighteen lakh shares representing one point two four percent of the total number of equity shares in the company's total total paid up equity capital as on March thirty first twenty twenty. So guys ये जो कि जो टोटल जो इक्विटी है इसकी, जो टोटल इक्विटी शेयर है उसका one point two four percent ही बाय बैक कर रहा है। तो गाइज अगर आपके अगर जो कोई शेयर होल्डर है, मीन्स कि बिल्कुल मिनिमम जो कि आप बाय बैक के लिए लगा सकते हैं, जिसकी वजह से आज आपको ऑफ कोर्स जो कि देखने को मिला था कि इवन आफ्टर that कि जो शेयर का प्राइस था वो बिल्कुल स्टेबल था, इवन माइनस माइनस में भी चला गया था, जस्ट because of ये चीज़ थी कि इसमें जो परसेंटेज ऑफ शेयर है वो काफ़ी कम बाय बैक कर रहा है, जिसकी वजह से आज जो कि जो कि जो शेयर होल्डर को, जो कि नए इन्वेस्टर को या फिर जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनको अट्रैक्ट नहीं कर पाया S I S को देखे तो, जो कि इवन आफ्टर जो कि आज ही एक्स डेट थी, अगर आज आप लेते तो वो नौ तारीख को आपके पोर्टफोलियो में रिफ्लेक्ट होता। सो गाइज अभी एट प्रेजेंट अगर चार सौ रुपये से नीचे मिले तो ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि चांसेस काफ़ी हाई है। अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, ऑफ कोर्स टाइम लगेगा, बट चीज़ें काफ़ी स्टेबल दिख रही हैं, इसमें ट्राई कर सकते हैं चार सौ रुपये से नीचे की रेंज में और एक अच्छा खासा इसमें प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। So thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. And apart from that one more news की एक जो कि दो two point two two six lakh equity share जो कि अलॉट हुए हैं, कब अलॉट हुए हैं? बाईस मार्च को। एक बड़ी न्यूज़ आई थी ये, जो कि काफ़ी बड़ी न्यूज़ थी ये S I S को लेके। सो गाइज ट्राई कर सकते हैं क्योंकि चीज़ें काफ़ी स्टेबल नज़र आ रही हैं इसमें तो, और एक अच्छा खासा प्रॉफिट इसमें अर्न कर सकते हैं। So once again thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.